नमस्कार दोस्तों मेरा यूटूब चेनल में आप लोगा बहुत बहुत स्वागत हैं अंडर 19 वर्ल्ड कप 2024 के सेमी फाइनल में भैत्य टीम ने सौथ अपरिका को दो बिकेट से हरादा थी भैत्य टीम ने फाइनल में जगा बना ली है में भैत्य टीम के कप्तान उदाय सहरान ने टोस्त जीत कर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया बलेबाजी का नेवता मिलने के बाद सौथ अपरिका की टीम ने भारत को जीतने के लिए 245 रानों का टारगेट दिया टीम इंडिया ने इस टार्गेट को कप्तान उदै साहरान और सचीन धास की धमकेदर परियों की बदावलत हसिल कर लिया, इन दोनों प्लियार्स ने दमदार बलेबाजी की, इन प्लियार्स की वज़ा से ही टीम इंडिया ने लगातर पॉच्वी बर अंडर उनिस वर्ल्ड क के फाइनल में जगा बना पाई है, कप्तान ने खेली दमदार पारी, सेमी फाइनल मेच में भैट्टे टीम की सुरुआत बहुत खराब रही, जब आदर सी ने पहली गेन पर बीना खाता खोले पबलियान लोट गए, इसके बद अरसिन कुलकरनी ने बारा रन बनाए, से कोई कमाल नहीं दिखा पाए, वहां मादर चार रन बनाकर आउट हो गया, टीम इंडिया एक समाई 32 रन बनाकर चार बिकेट गवाँ चुका था लेकिन इसके बाद टीम इंडिया के कप्तान उदै साहरान और सचीन धास ने बड़ी सज़धारी की, और टीम इंडिया को मुस्किल परिष्थिती से मिकाल लिया, इन पिलियार्स की वज़ा से ही टीम इंडिया मैच जीतने में सफाल रही, लेकिन सचीन धास अपना सतक पूरा नहीं कर पाए वह 95 गेंदों में 96 रन बना कर आउट हो गए उदाय सहरान ने 81 रान की पारी खेली राज लिम्बानी ने हजिल किये तीम विकेट साउथ अपरिका के लिए लुवन ड्रे प्रिटोरियास ने सबसे ज़्यादा 74 रन बनाए रिचार्ड सेल्वेंटन ने 64 रनों का युगदान दिया ओलिवर वारहेड ने 22 रन बनाए कप्तान जुवन जेम्स ने 24 रन और टिश्टन लूस ने 23 रन बनाए इन प्लेयर्स की वज़ा से ही सौथ अपरिका की टीम 50 उभर में 244 रन बना पाई भारत के लिए राज लिम्बानी ने सबसे ज़्यादा 3 विकेट हसिल किया इसके अलावे मुसीर खान ने 2 विकेट नमान्तिवारी और सौमिय पंडे ने 1-1 विकेट अपने नाम किया भारत ने लगातर पच्वी बर बनाई अंडर 19 किर्केट वर्ड कप भरते टीम ने संदर तरीका से जीता है और इसके अलावे आठ फरवरी को होने वाला सेमी फाइनल मैच में जो अस्टेलिया और पकिस्तान के बीच खेला जाएगा इन दोनों टीमों में से जो टीम विजाई होगी उस टीम से फाइनल मैच खेला जाएगा हमारी वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यावाद अगर अच्छा लगे तो लाइक से आर सब्सक्राइब जरूर करें जय हैंद